नमस्कार, जय हिंद। S S C G D दो हज़ार तेईस परीक्षा में फेल छात्रों के लिए एक अच्छी खबर आ रही है। आप सभी को पता है इस बार की परीक्षा में पैंतीस लाख छात्रों ने एग्जाम दिया है, जहां पर चौवन लाख छात्रों ने फॉर्म भरा था। अब इसमें से जो फिजिकल के लिए पास होंगे उनकी संख्या तीन लाख इकहत्तर हज़ार चार सौ के करीब है, जिसमें से जो छात्र फेल हो रहे हैं उनके लिए ये गुड न्यूज आई है। देखिए, आप सभी अभी आंसर की के आधार पर जो कट ऑफ बताया गया है उसी को फाइनल कट ऑफ मान रहे हो, जबकि अंकित भाटी सर ने खुद कहा है कि उनके द्वारा ये बनाया गया गूगल फॉर्म के अनुसार कट ऑफ नहीं रहेगा। तो जो छात्र पाँच या दस नंबर से फेल हो रहे हैं फिजिकल के लिए, उन छात्रों को यहाँ पर परेशान नहीं होना है, क्योंकि जब नॉर्मलाइजेशन होगा उसमें उन सभी छात्रों के दो से चार अंक नॉर्मलाइजेशन में बढ़ेंगे। फिर उसके बाद जो एस एस सी ने आंसर की जारी किया है उसमें चार पांच क्वेश्चन हर शिफ्ट में गलत हुए हैं, तो उसमें से छः नंबर भी यदि आपको मिलेंगे तो छः चार दस, दस नंबर तक बढ़ जा रहे हैं। तो जो आठ या दस नंबर से फेल हो रहे हैं छात्र, उन छात्रों को भी फिजिकल में जाने का मौका मिलेगा और उनका भी सिलेक्शन होना तय है। तो आप लोग परेशान मत।